नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। आइए आज हम वास्तु से संबंधित कुछ बेसिक मूलभूत चीज़ों को सीखेंगे। सबसे पहले देख लें, आपका जो भी घर है या जो भी प्लॉट है जहाँ पे आप या तो आपका भवन बना हुआ है या निर्माण करने जा रहे हैं, तो किन सब बातों को मूल रूप से ध्यान रखनी चाहिए, उन बातों को आज हम देखते हैं। सबसे पहले दिशा देख लें। दिशा तो आपको पता ही होगा कि आपके घर में कौन सा कहाँ पर दिशा है। तो ये पूर्व है, पश्चिम है, उत्तर है, दक्षिण है। पूर्व और उत्तर का कोना ईशान कहलाता है। ध्यान दें, पूर्व और उत्तर का कोना ईशान कोण कहलाता है। पूर्व और दक्षिण का कोना आग्नेय कोण कहलाता है। दक्षिण और पश्चिम का कोना नैऋत्य कहलाता है और उत्तर और पश्चिम का कोना वायु कोण कहलाता है। तो ये चार दिशाएं हैं। ये कॉर्नर जो है ये भी चार दिशाएं हैं। उसके अलावा दो दिशा होती है, एक नीचे सेंटर की ओर और दूसरा ऊपर की ओर। तो कुल दस दिशाएं होती है, ऐसा शास्त्र में कहा गया है। अब है कि जब भी आप अपना घर का निर्माण करवा रहे हो, घर का, भवन का, तो उसमें पुराने ज़माने में जो होता था कि बीच में ब्रह्म स्थान के लिए खाली जगह पर यहाँ पर छोड़ा जाता था। ये लोग ऐसे किस प्रकार से ये खाली जगह छोड़ते थे, लेकिन समय बदलता चला गया और भूमि का जो है मूल्य काफ़ी बढ़ गया। इतनी ज़्यादा प्राइस हो गई है, इतना अधिक प्राइस हो गया है कि आजकल लोग मुश्किल से हज़ार स्क्वायर फीट, बारह सौ स्क्वायर फीट ही खरीद पाते हैं। अब पहले होता था कि बहुत ही लंबे चौड़े जगह में अब भूमि होता था तो लोग चारों तरफ पहले वाल देते थे, उसके बाद बीच में निर्माण करते थे, बीच में ब्रह्म स्थान छोड़ते थे, ये कमरे बनाते थे और छोड़। लेकिन अब ऐसा जनरली देखने को नहीं मिलता है। लेकिन अगर ऐसा संभव हो, आपके पास इतनी भूमि हो कि आप बीच में ब्रह्म स्थान छोड़ सकते हैं खुला, तो अवश्य छोड़नी चाहिए। अब है कि अब इसमें मूल चीज़ें क्या है। मूल चीज़ें अगर ईशान कोना, आप अगर जल की व्यवस्था तो हर घर में होती है, जल की व्यवस्था अगर करनी हो तो आपको ईशान कोण में करनी है। ये बात आप ध्यान में रखें कि ईशान कोण में ही आपको जल की व्यवस्था करनी है, बिल्कुल कोना नहीं। आप थोड़ा सा हट के यहाँ कर सकते हैं, यहाँ कर सकते हैं, यहाँ कर सकते हैं। मतलब प्रयास करें कि, कि इसके ये जो आधा स्थान होता है इसका, ये आधा हो गया, इसका, इसका या सेंटर से जो आधा स्थान हो गया, आधा का आधा यहाँ, तो इन एरिया के बीच में आप अपने जल का व्यवस्था कर लें। जल का व्यवस्था मतलब यहाँ पे आप ट्यूबवेल लगा सकते हैं, कुआँ कटवा सकते हैं, अन्य चीज़ें भी करा सकते हैं, आप अंडरग्राउंड वाटर टैंक भी लगा सकते हैं। तो ये सब चीज़ें कुछ होती है जहाँ जल की व्यवस्था करते हैं। और जल की व्यवस्था के साथ ये ईशान कोण पूजा के लिए माना जाता है, चूँकि ये कोण शुद्ध और शुभ शुभ माना जाता है, चूँकि शुद्ध होना अति आवश्यक है, किसी प्रकार की यहाँ गंदगी वगैरह ना हो, तो ये साफ सुथरे रखें और यहाँ पूजा का स्थान बना सकते हैं। तो ये हो गई मूल स्थान। आग्नेय कोण नियमानुसार जो है, वास्तु के नियमानुसार इस कोण में आपको रसोई घर का निर्माण करानी चाहिए। वायु कोण, वायु कोण में आप अपने जो है टॉयलेट का निर्माण करवा सकते हैं, अंडरग्राउंड सेप्टिक टैंक बनवा सकते हैं, इन सब चीज़ों को इस कोण में बना सकते हैं। ऐसे तो नियमानुसार है कि जहां आप अपने घर का निर्माण कर रहे हो, अपने भवन का, उसके ठीक नीचे टैंक नहीं रखना चाहिए। अब आगे बारी आती है लिविंग रूम, रहने का भव। तो लिविंग रूम मुख्य रूप से आप दक्षिण और पश्चिम इन दिशाओं में बना सकते हैं। लिविंग रूम के लिए आपके पास एरिया है कि यहाँ से आप इसके सेंटर जो होते हैं, ये वायुकोण, ये पश्चिम के बीच से जो यहाँ से दूरी से आप इस एरिया में, इस एरिया में रहने का आप लिविंग रूम बना सकते हैं। इसमें किनको कहाँ रहना चाहिए, तो ये जो नैऋत्य कोण होता है, ये मूल रूप से अगर इस कोने में अगर बनाना हो लिविंग रूम, तो ये घर के जो हेड हैं, घर के जो प्रमुख व्यक्ति हैं, मुखिया जिसे बोलते हैं, घर के मुख्य लोग जो घर का संचालन करते हो, तो उन्हें जैसे घर के कोई आपके पिता हैं तो वो यहाँ का हो सकते हैं, दादाजी हैं वो हो सकते हैं, या फिर आप भाई में बड़े हैं तो आप भी अपना यहाँ पर जो है रूम रख सकते हैं। तो ये उनके लिए होता है। तो ये थे मूल रूप से कि कहाँ क्या होना चाहिए। इसके बाद बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे पूजा घर है उसकी क्या स्थिति होनी चाहिए, सीढ़ी है सीढ़ी की स्थिति क्या होनी चाहिए, तो बहुत सारी चीज़ें इन पे देखनी पड़ती है। उनकी चर्चा हम अगले अंक में करेंगे। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।